दर्शकों, हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि हम अगर यात्रा के लिए आज रविवार के दिन निकलें तो क्या खाकर निकलें और हम कौन सी दिशा में यात्रा करें जिससे कि हमारा दिन आज शुभ एवं मंगलमय रहे। आज हम कौन से देवी देवता व भगवान को पूजने की अधिक मान्यता है, आज कौन से मंत्र का जाप करें, कौन से वस्त्र पहनकर पूजा करें, आज कौन सा टोटका करें जिससे हमारे सभी कष्ट दूर हो जाएं। तो दर्शकों, आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें। अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो मैं बताने जा रहा हूँ रविवार को क्या खाकर जाना चाहिए। रविवार को घी अथवा दलिया खाकर यात्रा करनी चाहिए तो आपकी यात्रा सफल रहने वाली है। रविवार को कार्य की सफलता के लिए पान खाकर घर से निकलना चाहिए। रविवार को कौन सी दिशा में यात्रा नहीं करनी चाहिए? दक्षिण दिशा की यात्रा की मनाही होती है या फिर सावधानी पूर्वक इस दिशा में यात्रा करने की सलाह दी जाती है। वास्तु के अनुसार शुक्रवार और रविवार को दिन पश्चिम दिशा और दक्षिण पश्चिम कोण में दिशाशूल माना जाता है। दिशाशूल का मतलब होता है कि उस दिशा में नहीं जाना है। इन दिनों बताई गई दिशाओं में यात्रा करने से बचना चाहिए। रविवार के दिन क्या नहीं करना चाहिए? ज्योतिष शास्त्र के अनुसार रविवार को नमक खाने से स्वास्थ्य पर खराब असर पड़ता है। ऐसा करने से व्यक्ति के हर कार्य में बाधा आने लगती है। यही नहीं, इस शाम को भोजन सूर्यास्त से पहले कर लेना भी जरूरी माना जाता है। रविवार को व्रत रखने से क्या फ़ायदा है? रविवार के दिन भगवान सूर्यदेव की पूजा की जाती है। बहुत से लोग इस दिन व्रत भी रखते हैं। रविवार का व्रत रखने से समस्त शारीरिक कष्टों से मुक्ति मिलती है और व्यक्ति असीम दुख सुखों को प्राप्त करता है। ज्योतिष में सूर्यदेव को नवग्रहों का राजा कहा जाता है, इसीलिए नवग्रहों की शांति के लिए भी सूर्यदेव की उपासना की जाती है। रविवार के व्रत में शाम को क्या खाना चाहिए? रविवार के व्रत में गुड़ के साथ गेहूं की रोटी अथवा दलिया खाने का विधान है। इस व्रत में नमक का सेवन बिल्कुल नहीं किया जाता है। ऐसे में इस खाने पीने में नमक न डालें और किसी माध्यम से इसे ग्रहण न करें। रविवार को सूर्य पूजा कैसे करें? सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाएं और स्नान कर साफ कपड़े धारण करें। गणेश जी का ध्यान करें। तांबे के लोटे में जल, लाल पुष्प लाल रोली, अक्षत और काला तिल मिलाकर उगते हुए सूर्य को अर्घ दें। अर्घ देते समय सूर्य मंत्र और गायत्री मंत्र को पढ़ें। रविवार के दिन क्या नहीं खरीदना चाहिए? रविवार को क्या नहीं खरीदना चाहिए? ज्योतिष के अनुसार रविवार के दिन आपको कुछ चीज़ों की खरीदारी से बचना चाहिए, क्योंकि यह शुभ अशुभ माना जाता है। आपको आर्थिक हानि हो सकती है। सूर्य दोष का सामना करने से बचने के लिए रविवार के दिन घर के निर्माण के सामान और बागवानी सामान खरीदने से बचना चाहिए। रविवार के दिन कौन सा टोटका करना चाहिए? रविवार के दिन स्नान ध्यान के बाद जल में रोली मिलाकर सूर्यदेव को अर्घ दें। इस समय ओम वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कुंडली में सूर्य बलि होता है। रविवार के दिन प्रातः काल में मछलियों को आटे की गोलियां खिलाएं। रविवार को क्या दान करना चाहिए? शास्त्रों के अनुसार रविवार के दिन श्रद्धा अनुसार गरीबों को फल, कपड़े, भोजन में संबंधित चीज़ों का ध्यान दान करना चाहिए। ऐसा करने से असहाय लोगों से उनकी दुआएं प्राप्त होती हैं। इसके अलावा रविवार के दिन चावल, दूध और गुड़ का दान कर सकते हैं। इन दिनों का दान करना उत्तम होता है। सूर्य को अर्घ देते समय कौन सा मंत्र बोलना चाहिए? मंत्र के साथ अर्घ देने से पूजा का लाभ शीघ्र मिलता है। भगवान सूर्य को जल देते समय ओम आदित्याय नमः मंत्र का जाप करें। इसके अलावा ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। सूर्य को जल देते समय अपना मुंह पूरब दिशा की तरफ करें। और मैं आपको अधिक जानकारी के लिए बता देता हूं कि आप सूर्य को अर्घ देते समय अगर कोई मंत्र याद नहीं है तो गायत्री मंत्र लगभग सभी को याद होता है। तो सूर्य को अर्घ देते समय गायत्री मंत्र का मन ही मन उच्चारण करना चाहिए। मंत्रों का राजा कौन सा है? अन्य सभी मंत्रों की उत्पत्ति भी गायत्री के गर्भ से ही हुई है, इसीलिए गायत्री मंत्र को सभी मंत्रों का राजा और गुरु मंत्र कहा गया है। वेदों में तो यहाँ तक कहा गया है कि गायत्री मंत्र की साधना करने से सभी मंत्रों के जपने का लाभ स्व स्वतः ही मिल जाता है। ब्रह्म ऋषि विश्वामित्र जी को गायत्री का प्रथम ऋषि कहा जाता है। तो दर्शकों, ये रहे आपके रविवार के उपाय। अगर आप रविवार के दिन इन नियमों को का पालन करते हैं तो आपका दिन शुभ एवं मंगलमय रहने वाला है। अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की धार्मिक जानकारी के लिए प्रतिदिन राशिफल जाने के लिए हमारे YouTube channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें। राधे राधे, जय श्री राधे।